हेलो मेरे गोलगप्पो, कैसे हो आप सब। Welcome to my channel yummy food by Prerna. चलिए आज हम बनाते हैं Veg biryani. इसके लिए ना मैंने दो कप ना बासमती चावल लिए हैं। उसके बाद ना इसको पानी डाल के ना वॉश करना है। अच्छा, एक टिप्स यहाँ पे ये है कि आपको बासमती चावल जब वॉश करने होते हैं ना तो उसको बहुत ज़्यादा ना आप मतलब हाथों से ना ऐसे मैश मत करिए, वरना ऐसे ना टूट जाते हैं। बिल्कुल हल्की हाथों से धोना है, ठीक है। और ऐसे ही दो तीन बार करके आपको बहुत हल्के हल्के हाथों से धोना है। और इस पानी को ना मैं क्या करती हूँ, फेंकती नहीं हूँ। इसके लिए जो पेड़ पौधे मैंने लगा रखे हैं ना उनमें इन पानियों को डाल देती हूँ, बहुत सही रहता है ये पानी। उसके बाद ना फिर इसमें पानी डाल के मैंने एक घंटे के लिए ना इसे सोक करने के लिए छोड़ दिया। फिर जब तक ये सोक होता है तब तक हम अपनी जो सब्जियाँ मैरिनेट करनी है उसकी तैयारी कर लेते हैं। उसके लिए ना सरसों तेल का यूज़ करें, क्योंकि मैरिनेशन में सरसों तेल ना एक अलग ही टेस्ट देता है। फिर उसके बाद ना थोड़ा कलर देने के लिए मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। उसको ना मिक अच्छे से मिक्स कर लेंगे विस्कर की हेल्प से, चम्मच या कैसे भी आप कर सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे। उसके बाद फिर मैंने ना एक कप ना दही ली है, ये ना फ्रेश दही ली है, खट्टी नहीं होनी चाहिए। फिर दही के साथ में भी ना इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो दही है वो लाल मिर्च और तेल में ना अच्छे से मिक्स हो जाए। जब ये मिक्स हो जाएगी ना फिर इसमें ना थोड़े मसाले ऐड करेंगे। मसालों में मैंने ये हल्दी ली है, फिर धनिया यूज़ किया है, ये लाल मिर्च है और थोड़ी सी काली मिर्च का भी यूज़ किया है। फिर मसालों को भी ना विस्कर से अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद ना फिर सब्जियों का यूज़ किया है। अब ठंड का मौसम है, इस टाइम ना जो हरी हरी सब्जियाँ आती हैं ना, ओए होए उसका तो मज़ा ही आता है। इसके लिए मैंने ना एक कप मटर यूज़ किया है, गोभी ली है, ऐसे ज़्यादा छोटे छोटे पीसेस में नहीं कट करने हैं। फिर आलू लिए है, आलू को भी मीडियम साइज़ में कट करिए। और इसमें ना फिर मैंने गाजर लिया है, गाजर का ना ज़्यादा यूज़ मत करिए वरना ऐसे ना मीठा मीठा हो जाता है। फिर आपस में मिक्स करके ना इसको मैरिनेट होने के लिए छोड़ देते हैं। और तब तक जो चावल हमारे एक घंटा सोक करने के लिए छोड़ा था, अब उसके बनाने की बारी आ गई। फिर मैंने गरम मसाले लिए हैं, गरम मसाले को ना इसमें अच्छे से डाल के और फिर मैं इसको ना गैस पे रखूँगी। लेकिन गैस पे रखने से पहले ही मैं इसमें जो चावल है ना, जो सोक किए हुए चावल थे, उनको मैं मिक्स कर लूँगी। ऐसा नहीं कि मैं बॉयल होने के बाद डालूँगी, क्योंकि ऐसे जब पानी बॉईल हो जाता है ना उसके बाद जब आप चावल मिक्स करते हैं ना तो चावल ना ऐसे टूट जाते हैं, और बिरयानी में अगर खिले खिले चावल ना हो फिर कैसी बिरयानी। तो इससे पहले ना आप इसको मिक्स करिए, फिर उसके बाद गैस पे रखिए। फिर जब तक चावल पक रहे हैं तब तक हम सब्जियों को फ्राई करते हैं। इसके लिए मैंने सरसों तेल का यूज़ किया है, बिकॉज़ आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं तेल में तो, लेकिन ना जो बिरयानी में जो सरसों तेल जो देता है ना फ्लेवर, उसकी तो बात ही अलग है। फिर मैंने इसमें ना तीन बड़े साइज़ जो प्याज हैं उनको बारीक बारीक ऐसे ना स्लाइसेस में कट कर लिए हैं। अच्छा, इसमें ना प्याज जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है, तो इसमें थोड़ा तेल भी ज़्यादा होना चाहिए। और प्याज ना ऐसे जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए ना तब तक आप इसको फ्राई करिएगा। हाँ, मानती हूँ थोड़ा टाइम लगेगा, पर कोई बात नहीं, फिर बिरयानी भी तो मिलेगी ना।
तो देखिए जब ऐसे ये पूरा गोल्डन ब्राउन हो जाए ना, तब मैंने इसमें क्या किया है, आधा पार्ट ना इसका निकाल लिया है और जो आधा बचा हुआ है ना उसमें जो मैरिनेट की हुई जो सब्जियाँ रखी हुई थी अब उनको मिक्स कर लीजिए। अच्छा याद रखिएगा ना इस टाइम ना जो आपका फ्लेम होना चाहिए ना वो एकदम लो होना चाहिए, क्योंकि दही है ना तो फिर ऐसे ना फटने का डर रहता है। फिर इसके बाद ना आप इसको एक दो मिनट के लिए ऐसे चलाइए। हमने मैरिनेट किया हुआ था ना उसमें थोड़े मसाले रह गए हैं, तो उसमें थोड़ा पानी डाल के ना अच्छे से उस मसाले को भी ना यूज़ कर लीजिए, क्योंकि जब तक हम ऐसे नहीं करते ना तब तक ना जो मन होता है ना वो सेटिस्फाई नहीं होता है। फिर इसको रखिए और इसको ना सब्जियाँ जब तक पके ना एक दो मिनट, तब तक हम ना एक काम करते हैं, जो वो प्याज रखा हुआ था ना उसको मैंने ग्राइंड कर लिया है मिक्सी में। अच्छा उसमें ना मैंने लहसुन भी यूज़ किया है, लहसुन और अदरक है उसको भी डाल के ना प्याज का जो पेस्ट है बना लिया है, फिर डाला है और दो इसमें ना हरी मिर्च का यूज़ किया है। उसके बाद नमक डालिए, नमक डालने के बाद इसको चला दीजिए और फिर उसके बाद ना धनिया पत्ते का यूज़ करिए, धनिया पत्ता बारीक कटा होना चाहिए। फिर एंड में ना आप ये Biryani Masala है इसका यूज़ करना है आपको, ये कहीं से भी मिल जाता है, किसी भी शॉप से आप ले लीजिएगा। मैंने एक पैकेट लिया था दस रुपये वाला, वो पूरा डाल दिया है इसमें। फिर उसके बाद ना मैंने इसको मिक्स कर दिया है और मिक्स करने के बाद ना इसमें आपको और ज़्यादा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, because ऑलरेडी इसमें सब्जियों का एक अपना ही पानी था, फिर थोड़ा सा पानी हमने पहले भी यूज़ किया था ना। अब इसको बस कुछ नहीं करना है, कवर करना है। फिर इसको पाँच से सात मिनट तक पकाना है, जब तक सब्जियां जो हैं वो अच्छे से पक नहीं जाती हैं। इतने में जो चावल हैं वो भी हमारे हो चुके हैं। फिर इसको झड़ने की हेल्प से ना इसको आप एक अलग बर्तन में निकाल लीजिए। और फिर देखिए इतने में जो हमारी सब्जियां हैं वो भी पक गई हैं। और इसी स्टेज पे ना हमने सब्जियों को पका लेना है, ऐसा नहीं कि बाद के लिए छोड़ना है। और फिर जब सब्जियाँ पक जाए फिर बस गैस का फ्लेम ऑफ करिए। और अब दम देने के लिए मैंने एक ना उसी बर्तन में मैं दे सकती थी बट वो ना छोटा हो गया था, तो मैंने एक काम किया, एक अलग से पतीले का यूज़ किया। नीचे ना मैंने थोड़ा घी का यूज़ किया है। उसके बाद जो सब्जियां हैं ना, तो सब्जियां ना मैंने अभी आधी डाली है नीचे, ठीक है, आधी ना हम बाद में यूज़ करेंगे। उसके बाद जो चावल है, चावल को भी अच्छे से इसमें ऊपर से अच्छे तरीके से कवर कर दीजिए। और चावल भी अभी पहले हाफ ही डालने हैं आपको, हाफ हाफ करके यूज़ करना है। उसके बाद फिर से एक बार ना सब्ज़ी का एक बार लेयर बिछा दीजिए, जो बाकी आधी सब्ज़ी थी उनको भी अच्छे से आप इसमें लेयरिंग कर दीजिए। फिर जब सब्जियां जब आप लेयर कर दें उसके बाद फिर से बासमती चावल है इनका आप यूज़ करिए, ठीक है। अच्छा इस स्टेज पे ना जब आपका पूरा अच्छे तरीके से हो जाए तब आप इसमें धनिया पत्ते का भी थोड़ा यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप इसमें रंग देने के लिए ना थोड़ा सा मैंने क्या किया है, इसमें रेड कलर का यूज़ किया है पानी में और गुलाब जल का, लेकिन आप इसमें ना केसर और दूध का भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी अच्छा ऑप्शन होता है। food कलर को ना मैंने पानी में ऐसे मिक्स करके ना फिर इस घोल को ना मैंने ऊपर से अच्छे से देखिए ऐसे डाल दीजिए, देखिए ऐसे ना बड़ा अच्छा लगता है ये। फिर इसको ना कवर करने के लिए ना अब मैं इसमें आटे की लोई का यूज़ करेंगे। तो आटा गूंद के ना मैंने इसमें ना चारों तरफ अच्छे से सील कर दिया है ताकि जो गैस है वो थोड़ी सी भी बाहर या अंदर ना हो पाए। अब ना डायरेक्टली इसको ना गैस पे नहीं रखना है, इसके लिए मैंने तवे का यूज़ किया है। तवे पे मैंने ये जो Salt है इसको बिछा लिया है।
उसके बाद फिर मैंने इसको रखा है बर्तन को और एकदम लो फ्लेम पे आपको 30 मिनट तक पकाना है। फिर उसके बाद जब 30 मिनट हो गए तो फिर मैंने इसको ना चाकू की हेल्प से साइड बाय साइड कट कर लिया है और फिर जो भी आटे का ये लोई है इसको हटा दिया है। और देखिए हमारी बिरयानी जो है वो एकदम रेडी हो चुकी है और देखिए कितनी सुंदर लग रही है ना ये बिरयानी, खाने में भी बड़ी टेस्टी थी, ट्रस्ट मी। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा बिरयानी को, क्योंकि बिरयानी जो है ना वो ठंड के मौसम में ना एक अलग ही फ्लेवर देती है। अच्छा सुनिए, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को ना सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिए, comment करिए, शेयर करिए, ठीक है। और अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिए। अभी तक मेरे डोनट पिज़्ज़ा की रेसिपी नहीं देखी है तो वो भी देख लीजिए, मेरे चैनल पे ही रिसेंट में अपलोड की है। और देखिए गर्मा गर्म बिरयानी आप परोसिए, खुद भी खाइए, अपने परिवार वालों को भी खिलाइए और एंजॉय करिए।